हेलो फ्रेंड्स पहले तो आपका स्वागत है मेरे चैनल स्किल ड्वेलपर में और किसी फ्रेंड ने अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले अगर आप PTE के बारे में कुछ नॉलज चाहते हो तो हम स्टाट करेंगे PTE जिसमें आप आप ओवरल PTE के बारे में जान सकती है कि PTE में कौन कौन से किस पार्ट में ड्वाइड कैसे किया जाता है तो आज हम बात करेंगे आउनली अबट PTE स्पेकिंग और मैं कुछ वीडियो इंगलिश में हुए है PTE एरिगादी लेकिन अभी मैंने सोचा है कि जैसे जैसे मैं PTE की English में वीडियो बनाऊँगा उसके simultaneously मैं Hindi में भी बनाऊँगा ताकि जो किसी friend को समझ नहीं आ रही है English starting में वो हिंदी में देखें उसको practice करें जाने English में देखें तो आप अपने PTE ज्यादा से ज्यादा उसको बड़ा सकते हैं तो firstly हम start करेंगे about PTE speaking PTE speaking क्या होती है firstly जो PTE speaking है वो बहुत important part है PTE का speaking बहुत ही important part है because जो PTE speaking है इसमें आपको reading के भी marks मिलते हैं means आपको जब reading करेंगे तो उसके भी marks contain होती है PTE speaking में तो इसलिए सबसे important part है जो PTE का वो है speaking अगर आप only speaking में आपके अश्य marks आते हैं तो दूसरे जो module है like reading, writing और listening उसमें से आपके marks automatically बढ़ जाते हैं because PTE speaking से ज्यादा marks का मतलब है कि आपके listening में भी marks बढ़ रहे हैं तो आपके reading में भी marks बढ़ रहे हैं because जैसे आपने read aloud है इसमें एक section है उसमें आपने पहरा एक read करना होता है तो उसमें जो आपके reading के marks भी contain होती है तो चलो यह हम detail में बाद में जैसे जैसे आगे जाएंगे उसके बाद जाएंगे तो firstly हम overall देखते हैं PTE speaking क्या होता है तो सबसे पहले जो PTE speaking है उसमें start जब PTE speaking होता है तो वो एक introduction से होता है जिसमें आपको अपनी introduction देनी होती है तो जो introduction part है उसका कोई भी marks contain नहीं होता आपके actual score में इसमें कोई marks होता जस्ट आपने अपनी introduction देनी है तो जब PTE start होगा वो introduction मांगेगा तो उसमें आपको 25 seconds मिलेंगे प्रेपेर करने के लिए introduction और 30-40 seconds में आपने वो introduction computer को record करवानी है तो सबसे पहले जब आप जाएंगे तो आपको sound check बगारा के लिए time मिलेगा अगर आपको कोई भी problem आ रही है आवाज में problem, recording में problem, keyboard में problem आ रही है कोई screen hang हो रही है तो आप अपना hand raise कर सकते हैं तो जो भी जिसकी भी वहाँ पर duty होगी वह आपके बास आएगा और आपकी problem solve कर देगा सबसे पहले जो हम देखती है PTE जो 5 parts में divide की होती है जिसमें जो parts होती है read aloud, repeat sentence, describe image, retail lecture, answer, short questions जो overall PTE speaking का है इसमें कोई आपको time boundation, overall time boundation नहीं होती है कि overall आपने सारा test इतने time में करना है ऐसा कुछ नहीं होता है because इसमें individual part, individual question का time होता है means आप जैसे reading में होता है कि आपको 40 minutes में reading complete करनी और 45 में करनी ऐसा इसमें नहीं होता है इसमें आप जैसे read aloud आप इसकी हर एक question का time होगा means हर एक question का different time हो means आपको time का concentrate overall के लिए कुछ नहीं करना होता है कि आपने ये speaking test इतने time में खतम करना है ऐसा कुछ नहीं है तो जैसे आप practice करेंगे आपको पता चलेगा कि इसमें कैसे read aloud का time होता है कैसे repeat sentence का होता है तो हम भी जैसे जैसे मैं आगे वीडियो बनाऊंगा मैं deep में आपको समझाऊंगा कि कैसे आपने ये सब कुछ करना है तो पहले जो first जो आपका start होता है वो हता है read aloud इसमें आपको short paragraph आते हैं 7 से 8 तो आपको पहले time मिलेगा उसको read करने का फिर आपको record करने का time मिलेगा means जैसे आपने उसको पढ़ा पहले आपको time मिलेगा 25 to 30 seconds मिलेंगे कि आप उसको read करो अपने mind में करो read तो उसके बाद beep की आवाज आएगी beep की आवाज के बाद आपने उसको start करना है जो लिखा हुआ है उसको पढ़ना है तो यह क्या कई student को गलती करते हैं कि वो beep की आवाज से पहले ही उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं अगर आपने बीब की आवाज से पहले start कर दिया वरना तो आप उसका कोई भी marks आपको नहीं मिलेगा तो आपने जब बीब की आवाज आएगी उसके बाद ही start करनी है जो भी आपने read करना है उसके बाद करना शुरू करना है second जो बहुत important है PTE speaking में अगर आप बीब की आवाज के बाद तीन सेकंड के लिए कुछ नहीं बोलते तो वो automatically next question पे चले जाएगा फिर वो आपकी recording नहीं होगी इसलिए जैसे ही बीब की आवाज आई उसके बाद आपने answer देना शुरू कर देना है recording करवानी शुरू कर देनी है in every part like repeat sentence, describe, image, read a lecture and answer short questions 3 seconds से ज़्यादा अगर mic में आपने कुछ नहीं बोला तो वो automatically cut हो जाएगा तो वो उस individual part के आपको marks नहीं मिलेगे जैसे आपने read aloud का first paragraph बीब की आवाज आई, तीन सेकंड के लिए आप कुछ नहीं बोले वो cut होके second paragraph पे चले जाएगा understand, okay, firstly read aloud आपको बै नहीं बता दिया, 7-8 paragraph होती है, उसको आपने read करना होता है aloud, जो computer को record करवाना होता है, सामने लिखा होता है, उसको पढ़ना होता है लेकिन यतना यह sound easy करता है, उतना sound है नहीं, आपको थोड़ी practice करनी पड़ेगी उसके बाद होता है repeat sentence, repeat sentence में क्या होता है कि कुछ words, कुछ sentence होते है वो computer आपके headphone में आपको सुनाएगा, तो उसको आपने repeat करना है means, जो बोलेगा उसको आपने repeat कर देना है, simply, as it is, जैसे ही computer ने बोला third part is describe image, describe image में क्या है, साथ से आठ images आएंगी, like bar graph, जैसे आपने देखा होगा कि islets में होता है, writing में, bar graph होता है, ऐसे ही इसमें bar graph आएगा, pie chart हो सकता है, कोई diagram हो सकती है उसको आपको पहले time जिया जाएगा, 25 to 30 seconds time जिया जाएगा preparation के लिए, उसके बाद आपने 40 seconds के लिए उस diagram को, उस image को describe करना है, अपने words में, आपने वो describe करनी image अपने words में तो यह तो describe image, यह describe image बहुत important part है, बहुत marks contain करता है, according to my thinking उसके बाद क्या होता है, रीटा lecture, रीटा lecture में क्या है कि एक आपको 2-3 यह आएंगे, एक आपको lecture सुनाया जाएगा, जो lecture 2-3 minute का हो सकता है तो उसको आपने 40 seconds में उसको repeat करना है in your own language, तो आपने क्या करना है, जो आपकी language है, उसको repeat करना है means वो, जो आपका, sorry, जो आपका lecture है, जो आपने lecture सुना है already, उसको just अपनी language में repeat करना है कि यह वाला lecture था, वो 40 seconds में आपको complete करना होता है Last one is answer short questions, it is very simple, यह बहुत easy questions होंगे, जैसे आपने अगर 10th तक जो बच्चे पड़े हूं, सभी को वो answers पता होती है तो उसमें easy question होती है, like what is the opposite of east, ऐसे question होती है, तो आपने वो answer देना है, answer short question, इसको बोलते है एक और दो word का answer होता, जो आपने देना होगा यह तो था PTE speaking, इसके overall बारे में एक बात हो रहा है, as for my knowledge, इसमें जो read aloud है, describe image and read a lecture, यह तीन जो पार्ट है PTE speaking के, यह ज़्यादा marks contain करते हैं, as compared to repeat sentence and answer short questions So, आपने ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करने है, कि read aloud, describe image and retell lecture आपका बहुत बढ़िया हो तो इसमें जो सबसे important तीन factors है, वो है सारे speaking section में, pronunciation, intonation and fluency pronunciation means, कि जो आप pronounce कर रहे हो, वो means computer को समझ आना चाहिए, means वो, because जैसे आप बोलती हो, तो वो computer उस बात को record करता है, तो वो उसको समझ आनी चाहिए इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपका accent जो British होना चाहिए, Australian होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, आप Indian हो तो Indian accent से बोल सकते हो, लेकिन जो word है, उसकी समझ आनी चाहिए, means आप किसी से English में बात कर रहे हो, आपने ये सुचना है दिमाज में, कि आप किसी person से बात कर रहे हो, तो वो आपकी बात समझ रहा है, के नहीं समझ रहा, means उसको समझ आनी चाहिए, ये होती है, pronunciation, intonation means, ये सारे speaking section में, intonation, pronunciation and fluency के ही marks है, intonation means होता है कि, जैसे हम कोई बात करते हैं, जैसे हम मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ, तो कहीं पे मैं अपनी, कहीं पे रोक रहा हूँ, कहीं किसी चीज में सट्रस दे रहा हूँ, किसी में कहीं पर, जैसे ऐसे ऐसा होता कि, जैसे आप पढ़ोगे read aloud, उसमें जैसे कॉमा है, उसमें थोड़ा रुकना है, जो important word है, उसमें सट्रस देनी है, ये होती है, intonation, and fluency means कि जब आप बोलो, आपकी fluency जादा से जादा अ होनी चाहिए, means, जैसे आप describe कर रहे हो, image को describe कर रहे हो, तो आप continuously इसको image को describe करो, means, उसमें आप रुको नहीं, आप याद नहीं करने लग जो, means, वो computer है, तो computer, जैसे आपको पता है, PT, एक computer regarding test है, computer आपका test ले रहा है, तो इसमें ज़्यादा आपकी फैदे है, because जो computer जब recording करता है, तो आप उसको कई तरीकों से hack कर सकती हो, means, कई तरीकों से उसको बेवकूफ बना सकती हो, computer को, but इसमें कुछ counts भी है, कि आपको, जो आपके words clear होने चाहिए, अगर computer को नहीं समझाएगा, तो आपके marks cut कर लेगा, okay, so friends, यह तो था PTE speaking, इसके बाद जो next video आएगी, वो आएगी, regarding read aloud, फिर उसके बाद हम video describe, repeat sentence, ऐसे ऐसे, सभी parts की individual में video बना के, upload करूँगा, so thank you very much, अपने visit करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, तो मेरी तरफ से आप सभी को best wishes for your future, तो आप PTE कर रहे हो, आपका PTE clear हो, and don't forget to subscribe my channel, thank you, thank you very much.